ये क्या हुआ? मुझे ठोकर लगते ही ये हाथ से चूटकर गिर क्यों गये? तूट की गये? अब आप कहेंगे ये तो ऐसा ही होता है? इस जीवन में, इस संसार में, ठोकर लगने के पुश्चात हमारे हाथ जो भी होता है वो चूट जाता है जो बनता है वो तूट ही जाता है तो क्या ये सत्य है? आप पो एक बात बता देता है ठोकर खाकर गिरने के पुश्चात संसार की कोई भी वस्तु भले हाथ से चोट जाता है सफलता अवश्य आती है चाहे कितनी भी बुरी तरीके से आप गिरे हो ठोकर खाई है मवश अवश्य बनता है क्योंकि ये ठोकर ये सफलत ये कठिनाई है ये हमें ऐसे निखारती है जैसे अगनी स्वर्ण को इसने जीवन में केवल आगे बढ़ते जाए प्रिड निश्चय के साथ बढ़ते जाए और ठोकर खाकर गिरने से कभी भैवीत मत होई है क्योंकि ये आने वाली सफलता का संकेर और सफलता तभी मिलेगी जब आप गिरोगे जब आप पुना उठोके और जब आप पुना जीवन में आगे बढ़ते क्या थे रहे प्रिम गरेना दोनों समाइंग शब्द है कैसे देखे ना दोनों में ढाई अक्षर है दोनों वो भाव है जो हमारे मन से जुड़े हैं और दोनों भाव से जुड़े व्यक्ति हमारे अंतर बिस इतना है कि प्रेम को मिलता है समार और ग्रिना को मिलती है उपेक्षा ऐसा क्यों है प्रेम वो भाव है जहां व्यक्ति सब कुछ देर देना चाहता है सब कुछ हार जाना चाहता है वही ग्रिना ऐसा भाव है जहां व्यक्ति सब कुछ पानेना चाहता है सब कुछ जीतना चाहता है फिर भी प्रेम ये भाव कभी आपको हारने नहीं देता है और ग्रेणा ये भाव आपको कभी जीतने नहीं देता है अब क्या करेंगे एक ही जीवन है ग्रेणा के साथ व्यतीत करेंगे क्या प्रेम के सब्सक्राइब मैं तो प्रेम को ही चनूंगा राधे राधे सूर्य किसी के लिए उर्जा दाता इशोर तो किसी उल्लू के लिए आग बनकर देने वाली प्रकाश पूर नदी किसी के लिए प्यास बुझाने कासरो तो किसी के लिए बाड बनकर विनाश कर देने वाली दप्ता सागत किसी के लिए खारे पानी का भंडा तो किसी के लिए अनन्त जीवों का साथ प्रश्टी ये है कि हर एक व्यक्ति के लिए किसी भी भाव या वस्तू की परिभाशा भिन्न क्यों होती जो किसी के लिए विश्च वो किसी के लिए अम्रित के जो किसी के लिए अम्रित वो किसी के लिए विश्च उत्तर सरल है हम वस्तूओं को या भावों को वैसे नहीं देखते जैसे वो होते हैं हम वस्तूओं को या भावों को वैसे देखते हैं जैसे हम होते हैं अब इसका निवारंग क्या स्वयम को शुब कीजिए सब कुछ शुब हो जाएगा राधे राधे चले एक प्रश्न करता हूं किसी व्यक्ति से पूछी है क्या वो मूर्ग आलसी और विवेकी और सपल इन नामों से स्वयम की पहचान करवाना चाहेगा नहीं किसे पूछी क्या आप मूर्ग हो या नहीं आप असफल हो नहीं और विवेकी हो नहीं अब बताइए क्या आपने मूर्ग या असफल बनने के लिए कभी जीवन में एक अच्छी योजना बनाई है उत्थर मिलेगा नहीं क्योंकि कोई भी योजना नहीं बनाई जा सकती जिससे आप मूर्ग के आसफल बने प्रक्ति मूर्ग के आसफल तब बनता है जब वो योजना ही नहीं बनता देखे छोट आसा जीवन इसे नियोजत कर ताकि अधिक से अधिक लोगों को आप जोड सके अधिक से अधिक प्रसनिता पा सके अधिक से अधिक सफल ता प्राप्त कर सके अधिक से अधिक लोगों का मार के दर्शन करके उनका कल्याइं कर सके और सफल रहकर घर पे बैठने से अच्छा ही है कि आप एक योजना बना करा सफल क्योंकि तब आपके पास एक और विकल्ट होगा एक नए योजना बनाने तो उसे साकार करने क्यों कोई ने कोई योजना तो होगी जो आपको आपके लक्स तक पहुचा दें क्यों राधे राधे सत्य और असत्य दोनों में अंतर क्या है अंतर है तो केवल अर्क अब अ से होता है आरम अ से होता है अंत्य सत्य वो है जहां सारे मार्गों का आरम होता है असत्य वो जहां सारे मार्गों का अंत होता है अब इनके पाव तो नहीं होते हैं किंदो फिर भी ये निशान छोड़ ही जाते हैं सत्य वो निशान छोड़ता है जो एक उत्तम उज्वल उधारन बनता है और असत्य वो उधारन छोड़ता है जो एक कलंग इतिहास बन जाता अब आप आने वाले समय के लिए कौन सा निशान छोड़ेंगे निरे पूर्णता आपका है, राधे राधे, कभी आपने सोचा है, हमें जिवा के साथ साथ कान क्यों मिलें, अब आप कहेंगे सरल सी बात है, ताकि हम बात करने के साथ ही सुनना भी सीख लें, अब इसका एक और तात परिये है, पहले मुझे बताईए, स्वयम की प्रशन सा स सुनना किस-को अच्छा लगता है, सभी को अच्छा लगता है, अब यही है साथ, यही इन कानों से आप स्वयम की प्रशन सा सुनना चाहते हैं, तो स्वर्व प्रथम इस जिवा से दूसरों की प्रशन सा करना सीख, आप प्रशन सा के विशे में कत्यांता महतुपूर्ण आपको बता देता है, कभी किसी की प्रशन सा यदियाब करते हैं, तो सर्व प्रथम उस्व्यक्ति का उच्छा बढ़ जाता है, तो स्वयम में यदि जाग कर देखें, तो इस मन में भी संतोश और प्रसनता आ जाती है, और एक बार ये मन प्रसनता से भर जा, तो प्रशन स करे या ना करे, कोई अंतर नहीं पड़ता, इसलिए सदय वह दूस्तों का मान करे, आदर करे, उनकी प्रशनुसा करे, तो संता बात है, जिर में जो भी अच्छाईयां हैं उनने बताएं, उनस्मरन करवाएं कि वो भी अच्छे हैं, उनका उत्सा बढ़ा आएं, वो जीव आपको कभी पीछे नहीं रहने देगा राधे राधे